Hello everyone, welcome to our YouTube channel ITI Education. आप सभी के लिए बहुत ही अच्छी खुशखबरी निकल कर आ रही है कौशल विकास एवं उद्यमशीलता मंत्रालय की ओर से। यहाँ पे एक बहुत ही बड़ी डिसीजन लिया गया है, जो कैंडिडेट आईटीआई के बाद अप्रेंटिसशिप करते हैं, अब अप्रेंटिसशिप को एक्सपीरियंस के रूप में माना जाएगा। गाइज, जैसा कि आप सभी को पता होगा, बहुत सारे मंत्रालयों की ओर से आईटीआई पास विद्यार्थियों के लिए वैकेंसी निकलता है, जहाँ पे एक्सपीरियंस का आ, मांगा जाता है। कहीं कहीं पे एक साल, कहीं कहीं पे दो साल, और कहीं कहीं पे नोटिफिकेशन में ही लिख दिया जाता है कि एक्सपीरियंस को मतलब अप्रेंटिसशिप को एक्सपीरियंस के रूप में काउंट नहीं किया जाएगा। और कहूँ कहीं पे विभागों में देखा गया कि काउंट कर लिया जाता है। इसको लेकर के ने एमएसडीई ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसीजन लिया गया है और सभी मंत्रालय को एक लेटर लिखा गया है कि आप लोग अप्रेंटिसशिप को एक्सपीरियंस के रूप में काउंट कीजिए। बहुत ही बड़ी डिसीजन है और लेटर भी रिलीज़ हो गया है। तो इस वीडियो में बने हुए रहिएगा, मैं आप सभी को आ, सारा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करूंगा। और ये आप सभी के लिए एक बहुत ही अच्छी खबर है कि आप जो कैंडिडेट आईटीआई करने के बाद अप्रेंटिसशिप करते हैं, जो आप लोग का एक साल का अप्रेंटिसशिप होता है, अब वो एक साल का एक्सपीरियंस के रूप में भी काउंट होगा। तो सभी से रिक्वेस्ट रहेगा वीडियो में पूरी बने हुए रहिएगा, मैं पूरी जानकारी दूंगा, स्किप नहीं कीजिएगा। और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। बहुत ही आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है, बहुत दिनों से ये इसका सभी कैंडिडेट वेट भी कर रहे थे, बहुत दिनों से इंतजार कर रहे थे। तो ये बहुत ही अच्छी डिसीजन लिया गया है मंत्रालय की ओर से, भारत सरकार की ओर से, और डिसीजन जो है वो जारी हो गया है। अब चलिए मैं आप सभी को जो लेटर रिलीज़ किया गया है उसी के माध्यम से सारा डिटेल मैं आप सभी को शेयर करता हूँ। ये है Official Notice जो रिलीज़ किया गया है Government of India Ministry of Skill Development and Entrepreneurship Apprenticeship Training Division, यानी कि यही मंत्रालय है जो अप्रेंटिसशिप कराती है। जितने भी अप्रेंटिसशिप इशू होता है यही इशू करती है, जिसको हम लोग एनएससी बोलते हैं, नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट। आप सभी को पता होगा अलग अलग मंत्रालय होता है, तो अप्रेंटिसशिप का इसी मंत्रालय देख रेख करती है। तो ये न्यू दिल्ली उन्नीस दो दो हज़ार चौबीस का नोटिस है। और ये किनको लेटर लिखा गया है, ये लेटर जो लिखा गया है सभी मिनिस्ट्रीज को लिखा गया है, सभी डिपार्टमेंट को लिखा गया है, जितने भी सेंट्रल पीएसयू है जैसे कि सेल भेल जितने भी वैकेंसी आती है सभी को लिखा गया है। उसके बाद सेंट्रल पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग या अदर को भी लिखा गया है, सभी स्टेट गवर्नमेंट को भी लेटर लिखा गया है, जितने भी स्टेट गवर्नमेंट की पीएसयू है जैसे कि बिजली विभाग है, बहुत सारे स्टेट में पीएसयू होते हैं, सभी को लेटर लिखा गया है। और सब्जेक्ट में देखिएगा सबसे इंपॉर्टेंट है considering of duration of apprenticeship training undergone by ITI pass candidate and having national apprenticeship certificate in design trade as work experience regarding, यानी कि जो कैंडिडेट आईटीआई पास होने के बाद अप्रेंटिसशिप करते हैं कोई भी विभाग से, जिस जिन जो जिसके बाद उसको एनएससी मिलता है, नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट, उनको जो है ये एक्सपीरियंस वर्क एक्सपीरियंस काउंट करने के लेकर के ये सब्जेक्ट में लिखा गया है गाइस। तो देखिए इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ क्या क्या लिखा गया है मैं यहाँ पर आप लोग को दिखा देता हूँ।
तो देखिए ये तो ये हो गया कि जो कैंडिडेट अप्रेंटिसशिप करते हैं आईटीआई होने के बाद उनको बहुत सारा नॉलेज हो जाता है। यहाँ पे इंडस्ट्री में वर्क मशीन चलाने का हो या भी कोई भी जो मंत्रालय में अप्रेंटिसशिप करते हैं उनको अच्छा खासा एक्सपीरियंस हो जाता है प्रैक्टिकल से रिलेटेड, ये चीज़ लिखा गया है। उसके बाद यहाँ पे देखिए मंत्रालय ने डिसाइड किया, यानी कि एक डिसीजन लिया है कि जो कैंडिडेट यहाँ पे आईटीआई पास होने के बाद अप्रेंटिसशिप करते हैं उनको यहाँ पे एक्सपीरियंस के रूप में माना जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं कंसीडर एज वर्क एक्सपीरियंस, एक साल का, एक साल का अप्रेंटिसशिप होता है तो आप लोग का एक साल का वर्क एक्सपीरियंस भी माना जाएगा। और नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट कहाँ का होना चाहिए, तो कोई भी आप लोग सेंट्रल का मंत्रालय से या स्टेट डिपार्टमेंट से या कोई भी स्टैब्लिशमेंट से करते हैं, अगर आप लोग को नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट मिलता है तो वो आप लोग का एक साल का एक्सपीरियंस के रूप में काउंट होगा गाइज। और देखिए ये सभी यहाँ पे जितने भी मंत्रालय की ओर से जॉब अपॉर्चुनिटी निकलता है सभी को बोला गया है कि आप सभी प्लीज़ जो भी आपका जो एक्सपीरियंस का मांग करते हैं उसमें आप लोग जो कैंडिडेट एनएससी जिनके पास एनएससी रहते हैं उनको आप लोग एक्सपीरियंस के रूप में काउंट कीजिए। तो देखिए यहाँ पे ये सभी मंत्रालय को सभी जितने भी स्टेट पीएसयू या स्टेट पीएसयू जितने भी मंत्रालय की ओर से जहाँ से भी वैकेंसी आता है सभी को ये लेटर फॉरवर्ड कर दिया है गाइस। अभी देखिए मैं आप लोग को एक नोटिफिकेशन के माध्यम से मैं जानकारी दे देता हूँ कैसे ये फ़ायदा आप लोग को पहुँचेगा। अभी देखिए ये ईसीआईएल का एक वैकेंसी निकला था, ये जूनियर टेक्नीशियन का निकलता है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे। तो देखिए यहाँ पे ये क्वालिफिकेशन क्या मांगता है, तो देखिए यहाँ पे बोला जाता है कि एक तो आप लोग का आईटीआई पास रहना चाहिए और साथ ही साथ में विथ के साथ में लगा है वन ईयर का अप्रेंटिसशिप होना चाहिए और साथ ही साथ यहाँ पे सूट है मिनिमम वन ईयर एक्सपीरियंस। अब देखिए यहाँ पे अब इन्होंने एक्सपीरियंस को यहाँ पे आ, मतलब अप्रेंटिसशिप को एक्सपीरियंस के रूप में काउंट नहीं किया है। तो यही चीज़ इंप्लीमेंट को लेकर के अब भारत सरकार ने इंप्लीमेंट कर दिए हैं कि अब जो अप्रेंटिसशिप है वो वन ईयर के एक्सपीरियंस में आएगा और इसी को लेकर के सभी मंत्रालय को ये आदेश दिया गया है कि आप सभी इसको इम्प्लीमेंट कर दीजिए। अब देखिए सभी अब देखिए कुछ कुछ विभाग में तो अप्रेंटिसशिप को एक्सपीरियंस के रूप में काउंट कर लिया जाता है, लेकिन साफ साफ यहाँ पे देख सकते हैं ये डिपार्टमेंट ने अभी तक ये मतलब कि यहाँ पे देख सकते हैं साफ साफ यहाँ पे अप्रेंटिसशिप कर, करने के बाद एक साल का एक्सपीरियंस मांग रहा है। तो आप देखिए जितने भी वैकेंसी आएगा कोई भी मंत्रालय से तो वहाँ पे एक्सपीरियंस अप्रेंटिसशिप को एक्सपीरियंस के रूप में काउंट किया जाएगा। और ये चीज़ भारत सरकार ने ऑलरेडी सभी मंत्रालय को ये बोल दिया गया है और मैंने आप लोग को लेटर भी शेयर किया हूँ कि जो कैंडिडेट आईटीआई करने के बाद अप्रेंटिसशिप करते हैं उनको एक साल का एक्सपीरियंस माना जाएगा वर्क एक्सपीरियंस के रूप में। और देखिए जो कैंडिडेट टेंथ के बाद डायरेक्टली अप्रेंटिसशिप करते हैं उनको माना नहीं जाएगा, जो कैंडिडेट आईटीआई करने के बाद अप्रेंटिसशिप करते हैं एनएससी उन्हीं को माना जाएगा वर्क एक्सपीरियंस के रूप में। तो गाइज मैंने आप लोग को नोटिस के माध्यम से डिटेल दिखा दिया हूँ। समरी यही है कि जो बहुत सारे विभागों में अप्रेंटिसशिप को एक्सपीरियंस के रूप में नहीं माना जाता था, अब सभी भी विभागों को मानना होगा, क्योंकि ये एमएसडीई का आदेश है। भारत सरकार का ये बहुत बड़ा डिसीजन लिया गया है कि जो कैंडिडेट आईटी करने के बाद एनएससी करते हैं, अप्रेंटिसशिप करते हैं, उनको वर्क एक्सपीरियंस के रूप में माना जाएगा। अब इससे फ़ायदा ये होगा कि जितने भी भर्ती जब आएगी जहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा जाएगा तो आप लोग का अप्रेंटिसशिप वाला सर्टिफिकेट है वो एक साल का एक्सपीरियंस के रूप में काउंट हो जाएगा गाइज। अब देखिए अभी डिसीजन हुआ है तो सभी मंत्रालय इसका जरूर इसका मतलब कि इम्प्लीमेंट करेगी, सभी विभाग जो है इसका मानेगी आदेश को। और जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा तो ये चीज़ जो अभी लिखा गया है ये चीज़ आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। ऑलरेडी आप लोग का अप्रेंटिसशिप जो है वो आप लोग का एक साल का वर्क एक्सपीरियंस के रूप में काउंट हो जाएगा। और बहुत सारे मंत्रालय में ये भी देखा गया है कि ऑलरेडी वो लोग मानते भी है, बहुत सारे में लिखा भी रहता है कि आप लोग का अप्रेंटिसशिप का है वो वर्क एक्सपीरियंस में काउंट हो जाएगा, बहुत सारे नोटिफिकेशन में भी मिला है, लेकिन बहुत सारे मंत्रालय नहीं मानती हैं। लेकिन अब उनको मानना होगा चूँकि मंत्रालय का आदेश हो चुका है। तो एक ये सबसे बड़ी आप सभी के लिए अच्छी खबर है कि जो कैंडिडेट IT करने के बाद अप्रेंटिसशिप करते हैं कोई भी मंत्रालय से, कोई भी विभाग से, आप लोग को एनएससी मिलता है तो आप लोग का एक वो एक साल का वर्क एक्सपीरियंस के रूप में काउंट होगा गाइस। और देखिए ये जितने भी राज्य सरकार हो या केंद्र सरकार हो, जितने भी विभाग की ओर से वैकेंसी आती है उसमें सभी को ये चीज़ मानना है और वो चीज़ सभी को लिखा भी गया है। तो ये नहीं समझिए कि सेंट्रल में ही सभी स्टेट को भी मानना मानना पड़ेगा, जितने भी स्टेट में जो पीएसयू से वैकेंसी निकलती है या जितने भी, तो वो सभी को मानना होगा। तो एक यही छोटा सा अपडेट था कि गाइज आप सभी के लिए एक बहुत ही बेहतरीन फैसला लिया गया है एमएसडीई की ओर से। मैंने आप लोगों को नोटिस दिखाई दिया हूँ। बाद बाकी वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार होंगे सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल कर दीजिएगा। मिलूंगा नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।